Welcome to our channel Crypto Minders. Web 3.0 last कुछ वीक से काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है वर्ल्ड में। आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और समझेंगे web 3.0 क्या है, कैसे ये अभी के इंटरनेट web 2.0 से डिफरेंट होगा, इसके क्या फीचर होंगे, web 3.0 किस तरह से इंटरनेट को बदल देगा, इन्हीं सब टॉपिक को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। जब से कोविड पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है, वर्ल्ड वाइड हमें लॉकडाउन देखने को मिला है। First wave, second wave and now third wave. इसके अलावा कई तरह के न्यू वेरिएंट भी हमें देखने को मिले हैं। इसके चलते दुनिया भर के लोग कई मंथ से अपने घरों में हैं और वहीं से वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। इस वजह से इंटरनेट के यूज़ में पहले से कई गुना ज़्यादा कंजप्शन देखने को मिला है एंड तभी से web 3.0 कंटिन्यू ट्रेंडिंग में है। बट किसी को क्लियरली इसके बारे में बहुत कम नॉलेज है। कोई कह रहा है web 3.0 इंटरनेट को यूज़ करने का वे ही चेंज कर देगा और कोई इसे metaverse से कनेक्ट करके देख रहा है। कई लोग इसे cryptocurrency और blockchain से भी लिंक कर रहे हैं। रियलिटी में web 3.0 क्या है, इसको समझते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Web 3.0 को समझने के लिए हमें इंटरनेट को स्टार्टिंग से स्टार्ट करना होगा। 1980s में web 1.0 का इन्वेंशन हुआ एंड 1989 में World Wide Web यानी डब्ल्यू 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 की स्टार्टिंग हुई। इसमें यूज़र्स बस ब्लॉग वेबसाइट को ब्राउज कर सकते थे एंड उन्हें रीड कर सकते थे। इसके अलावा कुछ और करने का ऑप्शन हमारे पास नहीं था। बट उस टाइम के हिसाब से इंटरनेट की दुनिया में ये भी एक बहुत बड़ी सक्सेस थी। इसमें हम किसी और पर्सन के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते थे, आप कोई अकाउंट नहीं बना सकते थे, ना ही कमेंट कर सकते थे। आप बस पर्टिकुलर वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन को रीड कर सकते थे। इसके बाद 2000 में आया web 2.0। इसमें डायनामिक एंड इंटरैक्टिव वेबसाइट की स्टार्टिंग हुई। इसमें यूज़र कमेंट कर सकते थे, गेम प्ले कर सकते थे एंड अपना अकाउंट भी ओपन कर सकते थे। Web 2.0 को हम करंटली यूज़ कर रहे हैं। Web 2.0 की वजह से सोशल मीडिया वेबसाइट्स की development हुई एंड सोशल मीडिया की वजह से हम एक दूसरे से इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हुए। Web 2.0 में थ्री कोर लेयर है, mobile, social and cloud. And after iPhone launch in 2007 mobile internet access में ड्रास्टिकली चेंज आया। मुझे आज भी याद है हम डायल अप कनेक्शन करने में लगे रहते थे, बट अब हम मोबाइल इंटरनेट की वजह से ऑलवेज कनेक्टेड स्टेट में रहते हैं। Web browsing, mobile apps and personal notification सभी के फ़ोन पर रेगुलर चलते रहते हैं। बट web 2.0 यानी करंट इंटरनेट को फुल्ली कंट्रोल किया जाता है और ये डिसेंट्रलाइज नहीं है। इंटरनेट का मोस्टली कंटेंट आप गूगल पर सर्च करते हैं और गूगल एक प्राइवेट कंपनी है। कई बार इन कंपनीज पर आरोप भी लगते रहे हैं कि ये अपने फ़ायदे के लिए गूगल सर्च रिजल्ट में बड़ी गड़बड़ी करते हैं। एंड एक और एग्जांपल को देखें तो हम, वो है मेटा, जिसे हम फेसबुक से भी जानते हैं। मेटा के कई प्लेटफॉर्म हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम एंड फेसबुक, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं। अगर ये चाहे तो अपने तरीके से कंटेंट को मैनिपुलेट कर सकते हैं और करते भी है, जिसकी वजह से इस तरह के डाटा मैनिपुलेशन के आरोप फेसबुक पर आए दिन लगते रहते हैं। फेसबुक एंड गूगल दोनों ही कंपनियों की अपने अपने स्पेस में एक तरह से मोनोपोली है। Web 3.0 कंसेप्ट इसी मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए है। Web 3.0 कोई एक कंपनी नहीं होगी, बल्कि हर यूज़र के पास अपने कंटेंट की ओनरशिप होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर कल को गूगल काम करना बंद कर दे तो आप क्या करोगे? हम एक्सपीरियंस भी करते हैं सोशल मीडिया साइट के क्रैश होने की, गूगल के सर्वर क्रैश होने की भी। कई बार इनका डाटा भी लीक होता है और इनकी सर्विसेज डाउन हो जाती है एंड हैकिंग की प्रॉब्लम भी टाइम टू टाइम होती रहती है, जिसका लॉस लास्ट में यूज़र्स को ही होता है। बट Web 3.0 में ऐसा नहीं होगा, क्योंकि Web 3.0 का कंसेप्ट है इंटरनेट को डिसेंट्रलाइज करना, जो बेस्ड होगा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर। cryptocurrency भी ब्लॉकचेन पर बेस्ड है, इसी वजह से cryptocurrency भी डिसेंट्रलाइज करेंसी है। इसे इस तरह से समझिए जैसे हमारी नॉर्मल करेंसी सेंट्रलाइज्ड है, जिसे central government and banks control करते हैं और हम अपने सेविंग्स भी बैंक में ही करते हैं। बाय चांस अगर बैंक डूब जाता है तो मोस्ट ऑफ टाइम बैंक के जो कस्टमर्स होते हैं उन्हीं को लॉस होता है। But blockchain based crypto currency में ऐसा नहीं होता, बिकॉज आपकी डिजिटल करेंसी अलग-अलग सर्वर में स्टोर होती है और हैकर्स सभी कंप्यूटर को एक साथ हैक नहीं कर पाएगा, इसलिए डिसेंट्रलाइज सिस्टम ज़्यादा सिक्योर होता है। आप जानते हैं Web 3.0 के आने से क्या चेंज हो जाएगा। Web 3.0 आने के बाद यूज़र के पास ज़्यादा पावर होगी, आपका कंटेंट आपका ही होगा। आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपना कंटेंट अपलोड करो, उस कंटेंट के राइट बस आपके पास ही होंगे। अभी ऐसा नहीं है। फॉर एग्जांपल, अगर आप अपने कंटेंट को फेसबुक या यूट्यूब पर शेयर करते हो तो वो कंटेंट एक तरह से उनका हो जाता है, वो आपके कंटेंट को अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। एंड कई बार सोशल मीडिया से आपके कंटेंट हटा भी लिए जाते हैं, या ऐसा होता है कि कई बार आप किसी कंटेंट को पोस्ट ही नहीं कर पाते। बट Web 3.0 में ऐसा नहीं होगा। इसमें कोई कंपनी ये डिसाइड नहीं करेगी कि आपके कंटेंट को रिमूव किया जाए या नहीं। Web 3.0 में यूज़र के पास ज़्यादा कंट्रोल होगा अपने कंटेंट का, क्योंकि अभी हमारे कंटेंट का कंट्रोल कंपनीज के पास है, वो इसे जैसे चाहे यूज़ कर सकते हैं। Web 3.0 में ब्लॉकचेन की तरह ही डाटा किसी सेंट्रल सर्वर पर नहीं होकर यूज़र के डिवाइस में होगा। हालांकि ये इनक्रिप्टेड फॉर्म में होगा, इसलिए कोई ये नहीं जान पाएगा कि किस यूज़र का डाटा कहाँ पर है।
इस वजह से अभी की जो सोशल मीडिया एंड इंटरनेट की Big Tech कंपनीज है उनकी मोनोपोली नहीं रहेगी। Web 2.0 was driven by mobile, social media and cloud computing. Web 3.0 is built on three layer of technology innovation: edge computing, decentralized data networks and artificial intelligence. इसके अलावा web 3.0 वर्क करेगा openness, trustless and permissionless network पर। टेक वर्ल्ड में काफ़ी पहले से web 3.0 पर काम चल रहा है। कुछ सालों के अंदर ये web 2.0 के साथ ही साइड बाय साइड चलेगा, लेकिन अगले 10 सालों तक ऐसा भी मुमकिन है कि web 3.0 पुराने web 2.0 को रिप्लेस कर दे और इंटरनेट पूरी तरह से बदल जाए। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो web 3.0 पर। I hope आप सभी को समझ आ गया होगा web 3.0 क्या है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद।